बॉलिवुड में मास फिल्म बनाने के लिए अगर किसी डिरेक्टर को चुनना पड़े तो गुरू 90% लोग सिफ एक नाम लेंगे रोहिच शेटी इनकी फिल्मों में गाड़ियें जमीन पे कम और आस्मान में जादा चलती हैं लेकिन सर्कस ने इनकी उड़ान पे थोड़ा ब्रिक जरूर लगा दिया था बट अब बंदा वापिस लोटा है अपनी सबसे बड़ी पावर माने कॉप यूनिवर्स सिंगहम सिंभा सुरिवन्शी की तरफ इस पुलिस यूनिवर्स का नेक्स चैप्टर खुलने वाला है और सबसे बड़िया बात थेटर नहीं जाना है घर बैठे बैठे आप इसका हिस्सा बन सकते हो इंडियन पुलिस स्पोर्स की बात हो रही है जो ताजा ताजा नया नया एमेजान प्रैम पर रिलीज हुआ है रोहिच शेटी सिनिमा सीधा डिरेक्ट टीवी एंड मुबाइल पर कैसा है क्या सच में देखना चाहिए या नहीं चलो बताती हूँ तो भाया कहानी एक साई की है एक परचाई जिसका पीछा पूरी दिल्ली पुलिस कर रही है क्योंकि इस परचाई पर इलजाम है 26 बॉम ब्लास्ट करने का इंडिया गेट घूमने गए हो फामिली के साथ लंच करने जाते हैं बहुत लोग बैंच पर बैटकर उस बैंच के नीचे एक टाइम बॉम लगा था डर गए ना पुलिस के पास क्या है एक ड्रॉइंग है सर जिसको छोटे बच्चे से बनवाया है जो बोलता है उसने राक है जिसके निशाने पर एक राक्षस है लेकिन इंसान की शकल में गोली चलाओ गए या फिर दूसरा मौका दोगे यह सोचकर कि शायद अब राक्षस हमेशा के लिए इंसान बन चुका है बोलो बोलो हाँ तो भया खा गए ना धोका मेरे कहानी सुनाने के तरीके से क्योंकि आक्चिली में इंडियन पुलिस फोर्स के अंदर कुछ भी नया कुछ भी डिफरेंट नहीं है इमानदारी से बता देती हूँ वही चोर पुलिस वाला खेल है जिसको कम से कम 7700 बार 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 बॉलिवुट फिल्मों में देखा है आपने इसलिए ये समझ लो कि 4-5 घंटे का शो देखने से पहले ही आपको पता है कि क्लाइमिक्स कैसे और कहां पे खतम होने वाला है जीरो सर्प्राइज़ मिलेंगे अगर आप फामिली मैं जैसा सुस्पेंस थ्रिल ट्रिस्टें टर्न एक्सपेट कर रहे हो तो सौरी भाई इस सीरीज में उसका 10% भी नहीं मिलने लेकिन मजा तो फूल आता है है ना बट दोस्त इंडियन पुलिस फोर्स में सिफ कहानी नहीं कहानी दिखाने का तरीका भी पुराना और बोरेंग है यार प्रेजेंटिशन बहुत थंडा है भाई लो लेवल एक रोहिच रिटी प्रोजेक्ट से जितना आप एक्सपेक्ट करते हो ना बड़े-बड़े सेट्स, खूप सारा एक्शन, मार धार, स्पेशल एफेक्ट्स वाले खतरनाक सीन्स शॉकिंगली वो सब इंडियन पुलिस फोर्स में एकदम गायब है ऐसा लगता है सरकस में जो पैसा उड़ा दिया ना उसकी कटौती इस वेब सीरीज में की इतना सब कुछ गडबर होने के बाद भी अगर इस शो को कुछ बचा सकता था था ना तो वो हैं इसके अक्टर्स आक्टिंग परफॉर्मेंस लेकिन सॉरी टू से इंडियन पुलिस फोर्स के पास नाम वाले बड़े-बड़े आक्टर्स थो हैं लेकिन काम वाले आर्टिस धूनने से भी नहीं मिलेंगे पूरे चार घंटे पूरी सीरीज में एक भी सीन ऐसा ऑथेंटिक और रियल फील नहीं होगा आपको सारे के सारे आक्टर्स जबरदस्ती जान बूचकर जरुद से जादा ओवर आक्टिंग कर रहे हैं अभी थोड़े टाइम पहले मैंने एक म पोटेंशल है वो शेर शा में देखा है हमने लेकिन एक मशीन खुद से तो नहीं चल सकती ना उसको चलाने वाला मेकैनिक माने डिरेक्टर अगर उसका स्विच आफ कर देगा तो मलोतरा जी क्या कर सकते हैं इवन शरत केलकर का कैमियो वेस्ट किया हैं लोगोंने क्या जब नेगेटिव केरेक्टर बनाया इन्होंने उसके लिए नेगेटिव में बहुत सारी शिकायते हैं टॉप फोर बता देती हूं आपको बैगराउंड मुजिक बहुत ही एवरेज है एक्शन का लेवल बहुत थंडा है एक्टर्स को सिफ नाम पे कास्ट कर लिया काम किसी से न बारे में बाकी थोड़ा सा इंतजार करिए मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में टेक केर बैबाए